इपिसिंग साथ का खरीदावा नहीं है। इपिसिंग साहब के सेख़ना आपने नहीं किटा है। आपके सरजमीन जो है, आप नेशनलिस्स जरूर होंगे, वहां के, लेकिन आप ये क्या बात कर रहे हैं, कि आप किसी तो धंकी दे रहे हैं, कि आप मेरे मुल्क में दाखिल होके दिखाएं, ये जो एपी सिंग साहब ही है, तो सबसे बड़ा सहूलत कारे है, ये जो इंदुस अपके सिंग साहब की तमा कितनी भी सिंग सम् कार्स हैं, वह निकाले जाएं, ऐ बातक přتरी हैं, तो सबस्यक्राइब एक दोस्तों गुलाम हैदर के वकील की तरफ से बहुत ही जबर्दस इंटर्वियू आया है एपी सिंग और सीमा हैदर के हवाले से जो के आज का लेटिस्ट इंटर्वियू है और ये इंटर्वियू बहुत ही धमाकेदार इंटर्वियू होने वाला है जिसमें रोशन अली खान एपी सिंग को खरी खोटी सुना डाली जो के आप सभी को पता ही है कि एपी सिंग ने कहा था कि अगर गुलाम हैदर और उनके वकील इंडिया आएंगे तो सोच समझ कर आना इसी तरह से एपी सिंग ने गुलाम हैदर और उनके वकील को लेकर कहा था तो दोस्तों इन तमाम बातों को लेकर रोशन अली खान ने इंटर्वियू दिया है और गुलाम हैदर का केस कहां तक पहुँचा है आपको इस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल आपको मिलेगी इसलिए आपसे गुदारिश करता हूँ कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा और जितना हो सकते इस वीडियो को जैदा से ज्यादा शेर जरूर कीजिएगा तो आएए देखते हैं उस इंटर्वियो को लेकिन ये शक्स इसको वकिल नहीं मानते ये जो काला कोट पहनता है फ्रह तो ये तमीज नहीं पहनने की ये सीमा हैदर मामले में सीमा का सबसे बड़ा सहूलतकार ये है मेरा ये कहना है इपी सिंग साहब का जो है इमेल का रिकार्ड निकला जाए इपी सिंग साहब की तमाम जितनी भी सिम कार्ड्स है वो निकले जाए एपी सिंग साब के जितने भी मुबाइल फोन है वो ट्रेकिंग पे लगाए जाम का रिकार्ड निकाला जाए एपी सिंग साब का तमाम जितना भी ट्रेवल रिकार्ड है वो निकाला जाए मैं यकीन से कहता हूँ ये हिंदोस्तान दुश्मन है ये देश गरोई है ये हिंदोस्तान दुश्मन है एपी सिंग देश गरोई है हिंदोस्तान का और ये ही सारी गेम कर रहा है ये सीमा का साथ दे रहा है ये सहुलत कार है देपाल में भी इसने सवलत कारी किया, हमारे पास सुबूत हैं हम वो सामने लाएंगे, सामने लाएंगे, एपी सिंग पकड़ा जाएगा और इसको सामने लाना बड़ा जरूरी है हिंदोस्तान की सरदमीन एपी सिंग साथ ने नहीं खरी दिये कि वो कहता है कि गुला मेतर का वकील सोच समझ कर हिंदोस्तान में कदम रखे एपी सिंग साथ अजरे मेरा मेसे सुन रहा है तो वो थोड़ा खोश के नाखुन ले, आपने नहीं खरीदा हिंदोस्तान आपकी सरदमीन जो है, आप नेशनलिस्ट जरूर होंगे लेकिन आप ये क्या बात कर रहे हैं कि आप किसी को धंकी दे रहे हैं कि आप मेरे मुलक में दाखिल होके दिखाएं आपने कांस्टिटुशन नहीं पढ़ा हिंदोस्तान का आपने हिंदुस्तान के कांस्टिटुशन का आर्टिकल 21 नहीं पढ़ा आईपी सिंग साथ आपने IPC इंडियन पीनल कोड नहीं पढ़ा ठ्रेट देना, इंटिमिडेशन करना आप ये आपको पता है आप पर F.I.R कर सकती है इस बात पर आपको पता है अगर मैं हिंदुस्तान की सरजमीन पर होता मेरी हिंदुस्तान की सरजमीन पर होते हुए अगर आप ये बात करते तो मैं पाकिस्तान का वकील होते हुए हिंदुस्तान की सरजमीन पर आप पर F.I.R कटवाता और मैं आपको बताता कि आपके समवी धान जिसको हम कांस्टिटूशन कहते है हिंदुस्तान का कि हिंदुस्तान के कांस्टिटूशन का आर्टिकल 21 मुझे प्रोटेक्ट करता है क्या बात कर रहे हैं आप आपने अपना कांस्टूटिशन नी पढ़ा हमने आपका कांस्टूटिशन पढ़ा है क्या बात कर रहे हैं आप दंकी दे रहे हैं किसको कर दंकी दे रहे हैं कि आपके पास इंडिपेंडन जुडिशरी नहीं है कि आपके पास इंडिपेंडन बार कि आप ऐसे दमकी देने किसी वकील को कि आखे दिखाए हम आएंगे मैं आओगा हिंदुस्तान इस इंटर्विए के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताईएगा मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए असलाम आलेकूम खुदा हाफिज